पिछले आठ सालों से बन रही ये फिल्म अब हो गई फाइनल पिछी दिनों पहले ये खबर आई थी कि आमीर खान भाय पहले अंत्रिक्ष यात्री राकेश शर्मा के बायोपिक में मुख्य के दार निबा रहे हैं फिर ये भी कहा गया है कि फिल्म का नाम सेल्यूट फाइनल किया गया है खबर से आमीर के फैंस बेहत उत्साइध होटे अक्स ओफ इंदुस्तान को खत्म कर आमीर इस फिल्म पर काम शुरू करेंगे फिल्म से जुढ़ी कि ये खास बात सामने आए कि ये बायोपिक 1,2 बलकि 8 सालों से बन रहे है जी हां 8 सालों से और यह हम नहीं करें बलकि खुद राकेश शर्माने की इंटर्व्यो में ये बात कही है उन्होंने कहा कि फिल्म में आमीर खान फाइनल है लेकिन उन्हें छोड़कर और भी कुछ फाइनल नहीं है उन्होंने बताया कि इस वायोपिक को लेकर पिछले आठ सालों से बाते चल रही है बीच में फिल्मेकर्स दूसरी फिल्मों में वेस्ट हो गए मैं भी अपने काम में बिजी था अब इदक स्क्रिप्ट भी लॉक नहीं की गई है मुझे पता नहीं मेरे जीवन का कौन सा हिस्टा फिल्म में दिखाया जाएगा